वहीं ने क्लास का 5th the lesson football इस lesson का हम भाशा की बाद देखेंगे इस भाशा की बाद ने हमको इधर E bit में क्या दिया है वाक्य पढ़िए और अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद समझाईए तो यह क्या है अर्थ के आधार पर वाक्य भेद बताना है तो वाक्य भेद हमारा क्या होता है एक ग्रामरे तो इसको सुर्वार कैसी होती है वाक्य भेद तो वाक्य भेद कितने प्रकार के होते हैं वाक्य के भेद दो प्रकार के होते हैं पहला रचना के आधार पर और दूसरा जो होता है वो होता है अर्थ के आधार पर तो अब इस रचना के आधार पर जो दिया है इस रचना के आधार पर कितने टैप्स के होते हैं तीन इसके आधार पर कितने होते हैं तीन होते हैं पहला होता है सरल वाकिया दूसरा होता है सायूक्त वाकिया तीसरा मिश्रित वाकिया अभी अर्थ के आधार पर इस अर्थ के आधार पर कितने टैप्स के होते हैं आठ यह जो आठ टाइप से अभी हम इन आठ प्रकार को पढ़ेंगे तो ये जो है अर्थ के आधार पर ये वाक्य भेड है वाक्य भेड दो प्रकार के होते हैं रचना के आधार पर अर्थ के आधार पर तो रचना के आधार पर तीन होती है अर्थ के आधार पर आधार तो अभी हम इ अर्ति के आधार पर जो है इसके भेद को पढ़ेंगे तो अर्ति के आधार पर आध भेद है वो क्या है पहला विधान आर्थक, आग्यान आर्थक वाक्य, इच्छ आर्थक वाक्य, प्रशन आर्थक वाक्य, संकेत आर्थक वाक्य, संधे आर्थक, विश्मे आर्थक और निशे आर्थक ये आर्थ जो है आर्थिके आर्थार पर वाक्य के भेद होते हैं वाक्य आंटे सेंटेंस तभी सत्से पहले दिया हमको उधारन में लड़का मैदान में फुटबॉल खेलता है तो ये कौन सा वाक्य हो गया? विधानार्था वाक्य इपड़ विधानार्था वाक्य ने मना यला आइडेंटिफाई जैयाली आटे होता है क्रिया के करने क्रिया काम करता क्रिया के करने या करने या होने का सिंपल सा होता है होने का कथन होता है कथन मतलब बोलना बोलना कहना कुछ भी तो क्रिया के करने या होने के बारे में होता है उसे विधानार्था वाक्य कहते हैं नहीं तो किसी इस्तिती या विशयक में कही गई सामा निरूप से सिम्पल टैप से सामा निरूप से कही गई जो बात होती है उससे हम विधान आर्था वाक्य में लेते हैं तो यहां उधारन दिया है लड़का मैदान में फुटबॉल खेलता है एक दम सिम्पल सा है इसमें किसके बारे में बता रहा है क्रिया के करने का बारे में पता चल रहा है कि लड़का फुटबॉल मैदान में फुटबॉल खेल रहा है तो सिम्पल सा खेलना क्रिया के बारे में पता चल रहा है और वैसे ही जैसा इसके और एक्जाम्पल बता रहे हैं तो होगे आपका पहला एक्जाम्पल दिया है वैसे आप इसको दूसरा एक्जाम्पल भी लिख से बादल बादल बरस्ता है दूसरा उधारन ले सकते हो धूप में धूप में बड़ी गर्मी है बड़ी गर्मी है आप इसे भी लिख सकते हो यह हम और ज्यादा दो उधारन दे दिये नेक्स्ट है आज्यानार्थक वाक्या इसमें क्या होता है इसका डेफिनिशन बता रहे है आज्यानार्थक वाक्य को हम कैसे identify करेंगे तो इसमें क्या होता है आज्या नार्थाक वाक्य में आज्या कोई भी आज्या देना आज्या आदेश प्रार्थना प्रार्थना आटे विनती या अनुमती आटे पर्मिशन अनुमती आज्या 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 आज् फुटबॉल खेलिये तो इसमें आपको क्या मालम चल रहा है इसमें आज्या दे रहा है कि आप जाओ और फुटबॉल यहां से जाईए यहां से जाईए आटे एक उन्होंचे बेल दो आटे आटे आडरेग अदा मरम आडर इस तो नटो उदर खड़े हो जाईए उदर हो जाईए इदिकोड़ा आग्या इस्तो नटे गधा तो यह सब यहां मत रुकिए यह आटी यानि मंकी देन किंदु कुस्ते आग्यानार था वाके किंदु कुस्ते नेक्ष्ट है इच्छार्थक वाख्या थडवने इच्छार्थक वाख्या इच्छार्थक वाख्य क्या है इसमें इच्छा या आशा या सुबकामनाओं के बारे में पता चलता है मन कि आ सेंटेंस करता करता आँटे यवरू पनी जैसे वले करताओं का कोरिकल नी अवल आसलू आसिरवादालू शुब कामने सुबा कांग शुलू इलांटी एवे ना तेली पेट अपड़ू आलांटी सेंटेंस अन्य मानकी इच्छार्त को आखे किंदी की होसते हैं तो एक एग्जापल दिया है हमें फुटबॉल खेलना चाहिए अन्य इदी इच्छा मानकी फुटबॉल आडाली अन्य इदी वालों का कोरिका अलांटी उनना सेंटेंस मानकी इच्छार्त को आखे किलो होसते हैं चलो अब इसके और दो चार एग्जापल दे देते हैं इश्वर हर काम में हर काम में तुम्हें सफल बनाए सफल बनाए तो ये क्या है इच्छा वेक्त कर रहे हैं अन्टे इपर ने इदी बलेजिंग हो एँटी देवन निनू प्रती पनी लो निनू सक्सेस चाहिए आली अन्टे इदी ना ओका कोरिका इल्ला आटी सेंटेंस इनलों कोस्ते हैं तुम हमेशा प्रसन रहो प्रसन रहो ऐसे लिख सकते हैं अन्टे प्रसन रथक वाक्य अब भी प्रसन रथक वाक्य के अन्टे अब हमको इसी से पता चल जा रहा है कि किसके बारें बता रहा है प्रसन मतलब उस सेंटेंस लो एदो ओक्टे मन की प्रसन नेरी कंपिन चाहिए प्रशनार्त्रा मतलब प्रशन इसी चे पता चल जा रहा है कि उस वाक्य में यह कोषेन वर्ड उंडा लिकुषेन वर्ड उंटए प्रशनार्त्रा वाक्य किंदी रिष्वत उंदे यहीं गवे डिया है आप क्या खिलते हैं आपका मित्र कहां पड़ता है तुम्हारे पिताजी की तवियत कैसी है तुम कौन से क्लास में हो इला आपका प्रशना लाननी मन की प्रशनार सा वाक्य किंदी की उस्तुन दे नेक्स्ट है संकेत आर्तक वाक्यूलों ये महातुन थुँँदी आणळा एक्रशनार सा प्रशनार गज़ते है दिन की फूल्फिल मीनिंगों पूल्मीनिंग्स रागए की समय मिलता तो हम फूटबॉल खेलते अन्टे यह सेंटन्स दिन में तर डिपेंड है यह पेंदी अन्टे टाइम दोरी किते फुटबॉल आरता हम हूँ अलागे और एक्जांपल बताते हैं जब तुम जाओगे तब मैं आओंगा जब तुम जाओगे जब तुम जाओगे अभी हम जा सकेंगे हम जा सकेंगे इस फर्स्ट पनी इस सेकेंड पनी में तर डिपेंड है यह उन्दी वक्का पनी रेंडो पनी में तर डिपेंड उन्टाप जब तक शोर बन नहीं होगा हम पढ़ाई नहीं कर पाएंगे शोर आटे नॉइस चलो वो भी लिख सकते हैं जब तक शोर शोर मतलब नॉइस शोर बन नहीं होगा बन नहीं होगा पढ़ाई पढ़ाई ठीक से नहीं होगी नहीं होगी अशा भी लिख सकते हैं जब तक शोर बन नहीं होगा पढ़ाई ठीक से नहीं होगी आटे वककपनी रेंडो पनी में दर डिपरेंड नहीं होँँदी एंट दी एपडवार को आटे इस साउंद शब्दाल एपडवार को तगवो आपड़ार को चदू अने दी कोनसागदो करेक्ट का कोनसागदो अनार्दरम संदेह आर्थ वाक्य संदेह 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 doubt डाउट हो, confident का मना चपले मो, confirm का मना चपले मो, doubt डाउट डाउट गा उन्ने लाटी sentence हानी, मन के संधे आरता है किंदी की उस्तों ने, यहाँ example क्या दिया है, लड़का मैदान में खेलता होगा, अब बाई ग्राउन लो आरतुन डोच्चो, अब आरतुन नाडु अने खच् संधे हैं, सायद, सायद, कल, उसे, भुखार, था, अधि पुर माना, confident का चपले लेगा, सायद आरते, शंका, doubt, अधिनकी ने जरम उन्ना दी, आरते, confident का चपले लेगा, सायद, उन्दो लेगा, एक और उदाहरन है, हो सकता है, हो सकता है, वहाँ समय पर आ जाए, तो ये सब क्या है, संधे है, हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, जरगोच्चू, जरगोच्चू, अलाटी संधे हाल, उन्ना वाक्या, अलानी मना की, संधे हार्थक वाक्य किन्द कोस्ते हैं, विसमें आर्थक वाक्या, आस्चेरिय, चाला, हर, ग्रिना, शो, आधी भावों को अभिवेक्त करने वाले जो वाक्य होते हैं वो इसमें आते हैं। अलग है और दो अधे एकजांपल दे रहते हैं। हाई बेचारा अटे बाद वेक्त परुष्थना। हाई बेचारा समय से पहले चल बसा। इसमें क्या बता रहे हैं। बाधहने वेक्त परुष्थना। अहा, कैसा सुन्दर द्रिश्य है, अन्ट यन्त अंदमेन द्रिश्य मों अन्ना फीलिंग ये देते मना वेक्त परुस्तु नम, अधि गानी, आस्यरिमू, ग्रिना, बादा, इला अन्टी उन्डे अन्नी, मने कि ये विश्मे आर्थव वाक्य किन्दी कोश्ते है, नेक्स्ट है, निशेधार्थव वाक्य, इनिशेधार्थव वाक्य, इनिशेधार्थव वाक्य किन्दी कोश्ते है, उधारन तो एक्षो दिया है, साड़क पर फुटबॉल खेलना मना है, नकारात्म वद्दू, कादू, लेदू, अन्न नहीं, अन्न पदा लेवेते होस्ते हैं, दान तो टुन्ना सेंटेंस इनिशेधार्थव वाक्य किन्दी की होस्ते है, एक्षामपल है तो एक्षण गदा, साड़क पर खेलना मना है, वैसी ही और दूसरा एक्षामपल बताते हैं, रमेश यहां नहीं है, यहां नहीं है, मैं नहीं जा सकूँगा, यहां करने सुरेश काम नहीं करता, ऐसे कुछ भी हो, यहां से हमारा वाक्य भी कंप्लीट हो गया है, आशा करते हैं, आप लोगों को समझ में आया होगा, अगर इससे कुछ रिलेटर्ट पूछना हो, तो कमेट बॉक्स में मेसेज कर लिएगे,